हेलो यूट्यूबर्स, वेलकम टू माई चैनल, स्टैडी टास्क आज की हम वीडियो में इसमें सीखेंगे कि नंबर ओफ फिगर कैसे काउंट करते हैं हम पिछली वीडियो में सीख चुके हैं कि नंबर ओफ फिगर कैसे फाइंड आउट करेंगे उसके लिए भी मैंने सिंपल सी ठ्रिक बताई थी पर आज की हमारी जो ये वीडियो है वो है कुछ complicated अगर question आ जाए exam में उसके लिए for example मैंने कि यहां पर draw भी किया हुआ है तो इस type का अगर आपके बास question आ जाए आप कैसे करेंगे आपके पास जैसे जितने number of box से बसाइड में लिख देना है पहले one box है तो one लिख दिया two boxes है तो two लिख दिया यहां पर one two three three boxes है three लिख दिया ऐसे यहां पर boxes कितने है four तो four लिख दिया करना किया इस सब का square कर लेंगे one का square मतलब one को two times multiply करेंगे one आ जाएगा two को two times multiply करेंगे four three को दो बार गुना करेंगे nine आ जाएगा ऐसे ही आ जाएगा 16 अब जब आपको निकालने हो number of figure तो आप यह जो number आया ना इसको सबको add कर देंगे जब add करेंगे आपके पास आजएगा answer 30 ऐसी एक और question है थोड़ा complicated हो अगर आपके पास कुछ ऐसी figure आजाए benji like structure जो कि हमने chemistry में बहुत पढ़ी होगी तो देखिए इसके अंदर आप कैसे find out करेंगे कि number of figure कितनी है यह number of box कितने है कैसे निकालने सबसे पहला काम आपका क्या होना चाहिए आपको क्या करना है कि जो भी यहाँ पे लिखा है यहाँ पे है one box पूरा ही है अगर हम count करेंगे one यहाँ पे यहाँ पे one और एक two two boxes बन रहे है और यहाँ पे पूरा one two और three तो three लिखने ने फिर next जो box बन रहे है one two three और एक four यह ऐसे लिखने ने उसके बाद आपका जो का है वो क्या होगा देखिए दिहां से number of counting कुछ ऐसे चल रही है one two three four जहां पे counting मतले एंड होएगी four तो उसका reverse कर देना है मतलब यहाँ पे four को multiply कर लेंगे one से next हो जाएगा two और फिर हो जाएगा three और फिर हो जाएगा four मतलब उल्टा चल जाएंगे हम अब इन दोनों का पे से multiply करेंगे आएगा पहला four two को three से multiply किया छे तीन दूनी फिर से छे हो जाएगा चार को जब एक से गुना करेंगे फिर से चार हो जाएगा अब आप इन सब को add कर लेंगे चार छे दस छे और चार फिर से दस और 10 और 10 कितना हो जाता है 20 तो इस टाइप से हम find out कर सकते है कि number of figure कितनी है इसमें